स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RKR STUDY YouTube channel पे। इस वीडियो के माध्यम से आज आप जिस टॉपिक के ऊपर अध्ययन करेंगे वह टॉपिक है आपका अंकित मान और स्थानीय मान, यानी कि Face value और Place Value क्या होता है, इसे हम लोग कैसे ज्ञात करते हैं। आज की इस वीडियो के माध्यम से आप इन सारी चीज़ों को अध्ययन करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं हम लोग अंकित मान और स्थानीय मान के बारे में। देखिए, अंकित मान और स्थानीय मान, जिसे अंकित मान को Face value कहा जाता है अंग्रेजी में और स्थानीय मान को Place Value कहा जाता है। लेकिन अंकित मान को कई और अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग उन सारे नामों को जान लें जो हमारे अंकित नाम के अलग अलग नाम हैं। जैसे कि आप देखेंगे वास्तविक मान, या फिर आप कहेंगे जातीय मान, या फिर आप कहेंगे अंकित मान, या फिर कहेंगे आप शुद्ध मान। ये जो चार तरह के नाम आपको दिख रहे हैं, ये चारों जो आपका नाम है ये सारे के सारा एक ही नाम होता है, वह है आपका वास्तविक मान कहे या फिर जातीय मान कहे या फिर अंकित मान कहे या फिर शुद्ध मान करें कहे, ये सारे के सारे एक ही चीज़ है। सबका एक तरह से कहे तो ये एक पर्यायवाची है, यानी कि सबका अंग्रेजी जो है वह एक ही होगा, वह होगा हमारा Face value. यानी कि आपके एग्जाम में अगर वास्तविक मान लिखे मिलते हैं या फिर जातीय मान लिखे मिलते हैं या फिर अंकित मान लिखे हुए मिलते हैं या फिर शुद्ध मान लिखे हुए मिलते हैं, सारे नामों का मतलब एक ही निकलेगा। वो मतलब क्या निकलेगा, चलिए हम लोग आगे जानते हैं कि अंकित मान और स्थानीय मान क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करते हैं अंकित मान के बारे में, जिसे हम लोग वास्तविक मान, अंकित मान, जातीय मान, शुद्ध मान इत्यादि नामों से जानते हैं। ये क्या होता है, देखिए, किसी भी अंक का वह मान जो कभी भी बदलता नहीं है उस मान को वास्तविक मान कहा जाता है। जैसे कि हम बात करेंगे जो हमारा यहाँ पर पाँच है, ये पाँच अगर कभी भी नहीं बदलता है किसी भी सिचुएशन में तो ये इसका क्या है, वास्तविक मान कहलाएगा, यही इसका अंकित मान होगा, यही इसका जातीय मान होगा, यही इसका शुद्ध मान होगा और इसी इसे ही अंग्रेजी में हम लोग Face value कहते हैं। यानी कि पाँच, यानी इसका मतलब क्या है कि पाँच ही रहेगा हमेशा। ये क्या हो जाएगा आपका अंकित मान हो जाएगा, वास्तविक मान हो जाएगा। और दूसरा जो हम लोग का यहाँ पर पढ़ना है वह है आपका स्थानीय मान, जिसे अंग्रेजी में Place Value कहते हैं। इसका मतलब क्या होता है, देखिए, किसी भी संख्या का वह मान होता है जो स्थान के अनुसार बदलते रहता है, इसे हम लोग Place Value कहते हैं, स्थानीय मान कहते हैं। यानी कि कोई भी संख्या का अगर उसको इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार के क्रम में अगर कहीं पे लिखा गया है तो सारे जगह पे सार प्रत्येक संख्या में उस अंक का मान बदलते रहता है, इसे हम लोग कहेंगे स्थानीय मान। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पर एक संख्या लिखा हूँ पंद्रह हज़ार आठ सौ पैंतालीस। इसमें देखिए पाँच जो है दो बार आया है, एक यहाँ पर इकाई के स्थान पे है, एक यहाँ पर देखेंगे तो यह हमारा इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार के स्थान पे है। ठीक है, तो ये इकाई वाले स्थान के जो पाँच है इसका वैल्यू हमेशा पाँच ही रहेगा क्या, लेकिन इसके जो हज़ार वाले स्थान पे पाँच है इसका अगर हम लोग वैल्यू निकालेंगे, इसके स्थान के मुताबिक इसका अगर वैल्यू निकालेंगे तो ये हमारा पाँच हज़ार हो जाएगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि यह हज़ार वाले स्थान पर, इसलिए इसके साथ हम लोग हज़ार से गुना कर देंगे। तो ये इसका स्थानीय मान है जो हमने यहाँ पर पाँच को यहाँ पर पाँच हज़ार लिख रहे हैं, ये इसका स्थानीय मान है। अगर पाँच के वास्तविक मान की बात करी जाए तो ये यहाँ पर हो या फिर यहाँ पर हो, इसका वास्तविक मान हमेशा और हमेशा पाँच ही होगा। ठीक है, तो इस चीज़ को और भी अच्छे से समझने के लिए हम लोग चलिए कुछ ऐसे एग्जाम्पल को लेते हैं जो हमारे CTET में प्रीवियस ईयर में कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं इसी टॉपिक से रिलेटेड, इसको करेंगे। फिर हमारा यहाँ पर स्थानीय मान और वास्तविक मान में जो यहाँ पर कन्फ्यूजन थोड़ा सा बाकी है वह भी दूर हो जाएगा। देखिए प्रश्न आपके CTET में पूछा गया है, ये CTET 2012 में कि यहाँ पर तिरसठ हज़ार छः सौ छः में छः का स्थानीय मान का योगफल कितना होगा। तो देखिए यहाँ पर तिरसठ हज़ार छः सौ छः यहाँ पर लिखेंगे हम लोग, तो इसमें देखिए छः यहाँ पर दो जगह पे आ रहा है, एक हमारा यहाँ पर आ रहा है इकाई के स्थान पे और दूसरा आ रहा है हमारा यहाँ पे सैकड़ा के स्थान पे। देखिए इकाई के स्थान का वैल्यू निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इकाई का मतलब होता है एक, ठीक है, दहाई का मतलब होता है दस, सैकड़ा का मतलब होता है एक सौ, हज़ार का मतलब होता है एक सॉरी इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, हाँ हज़ार का मतलब यहाँ पर एक हज़ार, यानी कि जैसे जैसे संख्या के क्रम में पीछे की ओर बढ़िएगा इसके ऊपर एक एक शून्य बढ़ते जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर छः है तो छः का मतलब क्या है कि ये इकाई के स्थान पे है, तो इसका मतलब क्या है कि इसको गुना करेंगे हम लोग कितना से, तो एक से, तो छः का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारा छः आएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए दूसरा जो छः है जो सैकड़े के स्थान पर है, तो इसका मतलब क्या है कि ये सैकड़ा मतलब ये सौ के स्थान पे है। ठीक है, तो छः को गुना करेंगे कितना से, सौ से, तो इसका जो वैल्यू निकलेगा स्थानीय मान वह निकल के आ जाएगा हमारा छः सौ। अब यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि स्थानीय मान का योगफल, यानी कि दोनों के स्थानीय मान निकालने के बाद उसको आपस में जोड़ेंगे। ठीक है, तो छः को जोड़ेंगे किससे, तो छः को जोड़ेंगे हम लोग यहाँ पर छः सौ से, तो हमारा कितना हो जाएगा जोड़ करके योगफल हमारा आ जाएगा छः सौ छः, यही हमारा आंसर होगा। तो ये क्वेश्चन हमारे CTET 2012 में पूछा गया था और इस तरह के क्वेश्चन लगभग लगभग प्रत्येक वर्ष एक न एक पूछे ही जाते हैं, इसलिए इस तरह के जो भी क्वेश्चन है आज आप लोग प्रैक्टिस कर ही लीजिएगा। फिलहाल हम एक और क्वेश्चन आपको यहाँ पर अंकित मान और स्थानीय मान से जुड़े हुए मैं आपको यहाँ पर रखता हूँ। ये क्वेश्चन आपको CTET 2014 में पूछा गया था। इसमें कहा गया है कि 17,560 में पाँच और छः के स्थानीय मान का गुणनफल है। ठीक है, स्थानीय मान का गुणनफल है, यहाँ पर मानव जो है ये वह एक्स्ट्रा टाइप हो गया है। ठीक है, तो यहाँ पर 17,560 में पाँच और छः के स्थानीय मान का गुणनफल कितना होगा ये यहाँ पर पूछा जा रहा है आपसे। तो यहाँ पर जो संख्या दी गई उसको हम लोग लिख लेंगे 17,560। इसमें देखिए छः जो है वह दहाई के स्थान पे है और यहाँ पर पाँच जो है वह सैकड़े के स्थान पे है। दोनों के स्थानीय मान का गुणनफल पूछा जा रहा है, तो छः का स्थानीय मान पहले निकालेंगे तो छः को छः लिख देंगे और गुना करना होगा कितना से, यहाँ पर देखिए इकाई और ये दहाई दो आ, मतलब दहाई के स्थान पे है, मतलब इसको गुना करेंगे हम लोग दस से, और इसको गुना करने के बाद हमें कितना प्राप्त होगा साठ, जो यहाँ पर छः का स्थानीय मान होगा, ठीक है। और यहाँ पर पाँच की तरफ बढ़ेंगे तो पाँच लिख देंगे, फिर इसको गुना कितना से करना है तो देखिए यहाँ पर इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा का मतलब एक सौ, ठीक है, यानी इसको हम लोग एक सौ से गुना करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा यहाँ पर पचास। आप चाहे तो इसको इस तरह से भी गुना कर सकते हैं, जैसे छः यहाँ पर पूछा ना तो छः यहाँ पर लिख दीजिए और छः के आगे देखिएगा कितना अंक है उतना यहाँ पर शून्य बैठा दीजिए, ये आपका यहाँ पर आ गया उसका गुणनफल, ठीक है। जैसे पाँच के बारे में पूछा जा रहा है यहाँ पे तो आप तो वैसे करके सैकड़ा करके वैसे भी बना सकते हैं, नहीं तो पाँच लिख दीजिए और काउंट कीजिए कि पाँच के आगे कितना संख्या है, तो आप यहाँ पर पाएंगे दो है तो दो यहाँ पर शून्य बैठा दीजिए, आपका ये भी एकदम सही है। देखिएगा दोनों का जो रिजल्ट है यहाँ भी पाँच सौ आया है, यहाँ भी पाँच सौ आया है, तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं, जो आपको आसान लगे उस विधि से आप बनाइए, ठीक है। चलिए तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर ये दोनों का जो स्थानीय मान है उसको निकाल लिए। अब यहाँ पर कहा जा रहा है क्वेश्चन में कि स्थानीय मान का गुणनफल, देखिए यहाँ पर मानव जो टाइप है इसको मान समझिएगा चूंकि वह यहाँ पर एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो स्थानीय मान का गुणनफल कितना होगा, तो स्थानीय मान दोनों का कितना कितना आया है साठ और पाँच सौ, दोनों को आपस में क्या करेंगे हम लोग, दोनों को आपस में यहाँ पर गुना कर देंगे। गुना करने के बाद हमारा जो आंसर आएगा जो आपके स्क्रीन पे यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं कि किसी भी संख्या का जो आपका स्थानीय मान हो, अंकित मान हो, इस तरह से जुड़े जो भी संख्या आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे सबको हम लोग इसी तरह से हल करेंगे, ठीक है। तो इस तरह के जितने भी संख्या जितने भी संख्या से जुड़े हुए क्वेश्चन आपको पूछे गए हैं CTET में, सारे को आप लोग खुद से सॉल्व कीजिए, आपको वहाँ पर हंड्रेड परसेंट सही होने की चांसेस बनेगी, ठीक है। तो ये देखिए आपका, मैंने यहाँ पर दो एग्जाम्पल लिया, इस तरह से बहुत सारे CTET में क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप सारे क्वेश्चन को खुद से सॉल्व कीजिए। अगर यहाँ पर हम बात कर लें कि ये तो देखिए सपोज कीजिए कि यहाँ पर स्थानीय मान निकाला जा रहा था, अगर आपसे यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा जाए कि छः का तो स्थानीय मान ये साठ हो गया चूंकि ये दहाई के स्थान पे है, लेकिन इसका अगर वास्तविक मान पूछा जाए छः का तो वो हमेशा छः ही होगा, वो कभी चेंज होता ही नहीं है। जो संख्या है मतलब उसका वास्तविक मान भी उतना ही रहेगा। जैसे यहाँ पर पाँच की बात करेंगे वास्तविक मान तो ये हमारा पाँच ही रह जाएगा, ठीक है, लेकिन स्थानीय मान हमेशा चेंज होते रहता है। तो ये दो चीज़ें आपको समझना है और इसी से जुड़े हुए पूरा का पूरा आपका जो है CTET में क्वेश्चन पूछा जाएगा और जितने सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे सब लोग खुद से उसको ढूंढ ढूंढ के निकालिए, जहां जहां से पूछे गए हैं सबको सॉल्व कीजिए। अगर कहीं पे क्वेश्चन को सॉल्व करते समय समस्या आती है तो आप लोग कमेंट के माध्यम से हमें जरूर सूचित करेंगे, हम उन चीज़ों को दूर करने का पूरा प्रयास करेंगे। अगर समस्या नहीं आती है तो आप लोग हमें ज़रूर बताएंगे। और साथ ही साथ आप अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल वाला आइकन को प्रेस इसलिए कर लीजिए ताकि इस तरह के रोचक, महत्वपूर्ण और यूजफुल वीडियो में डेली अपलोड करता हूं उसका नोटिफिकेशन आपको तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो इस वीडियो में बस इतना ही था, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए हमारे चैनल RKR STUDY को। धन्यवाद।